आज हम लोग एलेक्ट्रिकल टूल्स के बारे में बात करेंगे एलेक्ट्रिशन के काम में काम आने वाले टूल्स की बात करेंगे अगर हम एलेक्ट्रिकल टूल्स के बात करें तो इन्हें हम तीन भागों में पार्ट सकते हैं लेहले होता हमारा हन्डी के दूसरा होता हमारा नटाम है पावर टूल तीसरा होता हमारा मेजरिंग डिवाइसे अगर आप हैंट टूल की बात करें ऐसे उज़ार जो की जिने हम अपने हातों से चलाते हैं वो हमारे हैंट टूल के अंतर गताते हैं जैसे कि हमारा कॉम्बिनेशनल प्लायर हो गया कटर हो गया इसके अलावा हमारा स्कूर ड्राइवर हो गया यह सारे के सारे हमारे हैंट टूल के अंतर गताते हैं पावर टूल वो टूल होते हैं जिने चलाने के लिए हमें अलग से पावर सप्लाय देने पड़ती है जैसे कि हम बात करें हमारा ग्राइंडर हो गया या तो फिर हम बात करें कटिंग प्लायर कटिंग वाला टूल हो गया जिसकी मदद से हम चीजों को काटते हैं और इसके लाव हमारा जिग्जो हो गया जिसकी मदद से हम लकडी को काटते हैं और डिल मशीन हो गया इसे तरीके से और भी टूल्स आते हैं जो कि एलेक्रिसिटी दिवाइसे की बात करें कि मेजरेंग टूल्स और शाध कुईन पाषब कंते हैं पारटोंग आप लिवाइसनि का इसके अलावा हमारा वोल्ट मेटरात को समय हो गया्ग.. कि मोर्स कईल भी मनुनीम टोलangen के वार्ट मिरंटल हो गया्व.. यह सारे कि सारे हमारे मेज्टीरिंग टोल्स अब अहु आ मैंथ को देखते हैं यह हमारे टूल से čू की काम में लिक स्टल्ड से हमाने तामिक्षी गभल से हम पेय। जैसे हम बाप करें, यह हमारा side cutter है, जिसकी मदद से हम wire को काटते हैं, यह हमारा wire steeper and cutter है, इसकी मदद से हम wire को छील भी सकते हैं, और wire को काट भी सकते हैं, यह हमारा wire cutter है, जिसकी मदद से हम wire को काटते हैं, यह हमारा nose plier है, नोस प्लायर की बात करें तो इसकी मतलब से हम जो सक्री जगे होती है वहां पर वायर को स्कूज वगिरा को पकड़ने के लिए कस्तनी के लिए इसके अलाबा वायर को इसकी मतलब से हम कार्ड भी सकते हैं और वायर को मोड भी सकते हैं वायर को मोडने पकड़ने के काम में हम यह हमारा automatic wire stripper है यह दोनों wire stripper है पर इसमें थोड़े हमारे advantage होते हैं कि इसमें automatic SIM wire रखते हैं यहां पर हमारे पास यह scale देके रखा है तो इसकी साब से जिसे 5 mm, 10 mm जितना भी हमें उसमें से wire बसे insulation हटाना है उतना हम wire यहां पर रखते हैं और इसको हम जिसे ही प्रेस करते तो अपने आप ये उतना इंसुलेशन हटा देता है और इसका एडवंटेज यह भी ही कि ये कभी भी वायर को उपसान नहीं हो साता है जो हमारा मेटल होता है सबस्केर ये हमारा जैसला काड़ भी सकते हैं और पकड़ बहुते है इसले हमारा क्रिंपिंग टूल क्रिंपिंग टूल हिसे सकते हैं को अ उसमकल लखset चड़ा थोया की किरिए यह लगस वगईब आता है तो कि इसके अलावा यह हमारा गृप प्लायर को है कि यह मारा जो पाइप अगेरा होते स्कूरू अगेरा हो गयरा हो गयरा हो ते पॉड़ करने के काम में आता है इसको यूज बाद में देखेंगे किस तरकी से प्योग में लाते हैं है यह हमारा monkey pliyer हो गीए इसको monkey pliyer भी कहते हैं एक मुह तोते के जिसे होने के काऱए है यह हमारा vench rice से अलग लग तरीके से जिसके हम इसकी बात करें यह हमारा flat end screwdriver है, यह हमारा star screwdriver है, इसका आप मुँआ अगरा देखेंगे तो यह जो star nut होते हैं, star screws होते हैं, उन्हें खोलने के काम में आते हैं, इसके अलाबा यह हमारा, यह भी इसे बड़ा वाला medium वाला screwdriver है, फ्लेट वाले में, और यह हमारा fully insulated screwdriver है, इसके दोनों टाइप के मुँँ है, हमारा star भी है और flat भी है, जिसा हमारे पास screw होगा, उसके साथ से हमें इसको change करके उप्योग कर सकते हैं, यह हमारा tool box है, इसमें सारे तरगी के हमारे tools है, सारे तरगी के screw driver है, यह simple, जैसे कि इसमें देखें हम, यह हमारा छोटा वाला star, इसमें bit देके रखी है, यह से थोड़ा बड़े वाले star भी, इसी तरीके से एक इसमें यह हमारा, यह hole करने के लिए देखें रखा है, इसे हम poker के तरह भी use कर सकते हैं, यह हमारा hammer है, जिसे हमें electrical की बात करें, तो electrical में दो तरीके के hammers यूज होता है, मतलब वैसे दो तरीक पर दूसरा हमारा cross pin hammer आता है, इलेक्टिकल की बात करें, तो electrical में हमारा ball pin hammer यूज होता है, और अगर हम cross pin की बात करें, तो जो हमारा metal वगेरा cutting होती है, वहाँ पर हमारा cross pin hammer यूज होता है, यह हमारा chisel है, चीजल की मदद से जब दिवाल वगेरा में जब चेद वगेरा क तो जब आ करते हैं, तो उसको निशान लगाने के काम में आता है, जैसे जहाँ पर भी हमें निशान लगाने के काम में आता है, जब स्ट्राइक इस पे ठोपते हैं, तो वहां पर एक point बिल जाता है, जिसके मतर से फिर उस पे drill करते हैं, यह हमारा electrical meter है, के मिटा वह जिसके मदर से हम हैं यह हनारा हेगजा फ्रेम वर ब्लेड है जिसके मदर से जब हमने लकड़ी ख़र आता है कुछ भी काम होता तो उस कंडिशन में इसे कटिंग लेदाइं इह हमारे पास फाइल क्यों रुस्का स्वा संब साब करने के, प्लेन करने के काम में आता, अगर हम फाइल की बात करें, तो फाइल में हमारे तीन तर्के के होती है, यह हमारी फ्लेट फाइल है, अब जैसे देख सकते हैं, कि इसके दोनों एंड फ्लेट है, इसकी बात करें, तो यह हमारा सेमी राउंड फाइल है, इसकी बात माहिज के रहें तो ये पूरी तरिके से घुले से राउंट वाइल करते हैं यह हमारा कि कि है प्लेन बटानी के काम धाद लोगर कétais नहीं है कि यह हमारा आइसकी मतबत से ताहर हम हम आइना फ्लेंग नकान क करते हैं तो तो प्रेवाल में हमें एक state line चाहिए रहती है तो उस condition में हम इसका use करते हैं और बाकी इसको use कैसे करते हैं हम आगे इसको देखेंगे यहां पर हमारे पास दो तरगी के spanner से हमारे ring spanner से और यह हमारा double end spanner है में आगे अब हम इस टूल की बात करेंगे जैसे कि अस्टार्टिंग में ही देखा कि वह टूल्स होते हैं जिने चलाने के लिए हमें अलग से पावर सप्लाई देने पड़ती हैं, तो यहां पर हमारे पास थीजिव तरीकennesड़े की पावर टूल से, जिससे कि पहलना हम बात करें तो यह हमारा जिग्जाग कटर, जिग्जाग कटर युअ फे जिग्जाग शिब्घा मशीन हैं, जिसकी मदब से हम लकडी को काड़ते हैं जैसे कि हम पता है कि लक्टेकल में हमारे पास बहुत सारे से काम रहते हैं जिसमें में लकडी की कटिंग बगेरा करने पड़ती है तो जिगज़ों मशीन हमारी वहां पे काम आती है लकडी की कटिंग के लिए इसके बाद हम दूसरे टूल की बात करें तो यह हमारी डिल मशीन है, डिल मशीन से जिसे दिवाल बगिरा हो गई या फिर लकडी बगिरा हो गई जहां पर हमें डिल करने की छेट करने की ज़रत होती है, वहां पर हम डिल मशीन की मदब से छेट करते हैं, यह इसकी अलग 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 शेप की बिट् लगाते हैं चेंज करके हम वैसाँ हूऌ कर सकते हैंना यह हमारी ग्राइंडर नशीन की सल आठीEh stronger मैं ग्राइंडर ज्रैणर की पातकरें तो इसकी मदद से हम से जो दिवाल होता भाइव काम में आठा है यह सिंपए हमारा जैसे कि हमने देखा था पांच मिटर का टेपर जिसकी मदश Matthias की म office छीजों किवाक यह वाइर वाइर गें जिसकी मदश् fallen डबाई और गेरा इसका मॉर्ट मत्पी दूसरा और रहर है उसका dud आ अपने के काम में पाता है यह सिंपल हमारा वोल्ट मीटर है वोल्ट मीटर की बात करें तो हमें हमारे किस भी चीज का वोल्टिज वगेरा मेजर करने के लिए हम वोल्ट मीटर का यूज करते हैं इसी तरीके से इसकी बात करें तो यह हमारा एमीटर है यह हमारा मेगर है, मेगर की मदद से हम वायर का इंसुलेशन तता उसका रजिस्टेंस मेजर करते हैं। यह वायर का इंसुलेशन तता हम सानगे काम का आता है। यहां पर हमारे पास ही है डिजिटल मल्टी मीटर है जैसे कि हमने इसे पहले देखा कि वोल्ट मीटर किसी चीज का वोल्टेज मेजर करने के लिए हम वोल्ट मीटर का यूज करते हैं उसे तरीके से करेंट मेजर करने के लिए हम एमेटर का यूज करते हैं पावर मेजर करने क के लिए हम वाट मेटर का यूज करते हैं तो हमें हर एक चीज को मेजर करने के लिए हमें एक अलग चीज की ज़रत पड़ती है पर जो मल्टी मेटर होता है एक मेटर से हम सारे चीजे मेजर कर सकते हैं तो इसलिए इसे मल्टी मेटर कहते हैं मतलब सिंपर हम चाहें मल्टी वोल्टेज मेजर कर सकते हैं कारेंट मेजर कर सकते हैं किसी चीज की कर्टिण cachet हैं तो यह इसकी मदद से भी मेजर कर सकते है। यह सिक्ट करना थैंगे यहां पर बात करें तो इसकी मदद से हम AC और DC डोनों टाइप का वोल्टेज और करेंट इसमें करेंट भी हम मुझे करेंट दोनों टाइप का केज error कर सकती है कि तब डीनिए